ॐ शुक्लां ब्रह्मविचारसारपरमाद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीमभयदां जाड्यान्धकारापहम्। हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदाम्। मैं कमलेश झा, सहायक प्रोफेसर, जूथालाल संस्कृत महाविद्यालय, मझौलिया, पश्चिम चंपारण, बिहार। मैं आज शास्त्री प्रतिष्ठा तृतीय खंड के छात्रों के लिए जिनका विषय व्याकरण है, उनके लिए पंचम पत्र के रूप में पढ़ाई जाने वाली पुस्तक परम लघु मंजूषा, जो कि नागेश भट्ट द्वारा विरचित है। पहले के पाठ में मैंने उनका मंगलाचरण पढ़ा दिया है। उसके बाद अब स्फोट के भेद कहता है, तत् तत्र वर्ण पद वाक्य भेदेन स्फोटस्त्रिधा, तत्रापि जाति व्यक्ति भेदेन पुनः सोढ़ा, अखंड पदस्फोट अखंड वाक्य स्फोट स्फोटश्चेत संकलनया अष्टो। शाब्द बोध के प्रति अर्थोपस्थिति के द्वारा वृत्तिमत पद अर्थात शक्तिमत शक्तिमत पद ही कारण हुआ करता है। इस कार्य कारण भाव के अनुसार स्फोटात्म स्फोटात्मक शब्द ही वृत्तिमान है, ध्वनि नहीं। इस विषय का निर्णय करने के लिए नागेश ने सर्वप्रथम स्फोट निरूपण किया है। उनमें स्फुट विकसने इस धातु से निष्पन्न स्फोट शब्द वर्ण पद वाक्य के भेद से तीन प्रकार के हैं। जिसमें वर्ण ही वाचक है वह वर्णस्फोट है, जिसमें पद ही वाचक है वह पदस्फोट है, वाक्य ही वाचक है जिसमें वह वाक्य स्फोट है। इस प्रकार त्रिविध होते हुए भी जाति व्यक्ति के भेद से फिर भी छह प्रकार के हैं। उनमें से जिनमें अखंड ही पदस पद, पद अखंड ही पद है, वर्णारब्ध नहीं हुआ खंड पदस्फोट है, तथा जिसमें वर्णों या पदों से आरब्ध वाक्य नहीं है वह अखंड वाक्य स्फोट है। इस प्रकार स्फोट आठ प्रकार के।
वर्ण जाति स्फोट, वर्ण व्यक्ति स्फोट, पद जात पद पद जाति स्फोट, पद व्यक्ति स्फोट, वाक्य जाति स्फोट, वाक्य व्यक्ति स्फोट, अखंड पद स्फोट, अखंड वाक्य स्फोट। इस प्रकार से स्फोट आठ प्रकार के हैं। यह विकसनार्थक स्फोटात्मक शब्द परब्रह्म परमेश्वर से अभिन्न है। जिस प्रकार चौरासी लाख योनि में भ्रमण करने वाले प्राणियों का विकास परब्रह्म परमेश्वर से होता है, उसी प्रकार घटपटादि पदार्थों का विकास स्फोटात्मक शब्द से होता है। इसलिए यह भी ईश्वर के समान ही है, ईश्वर तुल्य ही है। एकं ब्रह्मैवाद्वितीयम इत्यादि श्रुत प्रामाण्य से परब्रह्म एक है, घटपटादि शब्दों का अनंत तो प्रत्यक्ष सिद्ध है, तो स्फोटात्मक शब्दों का परब्रह्म परमेश्वर से तुलना कैसी? यह शंका भ्रममूलक है, क्योंकि जिस प्रकार अज्ञानवश नरत्व पशुत्वादि भेद से परब्रह्म परमेश्वर का भेद भी माना जाता है, वास्तविक नहीं, उसी प्रकार यद्यपि स्फोट एक है, किंतु अविद्याकृत कत्व खत्वादि उपाधिवश स्फोट भिन्न प्रतीत होता है। इसीलिए ईश्वर की तरह स्फोट भी एक ही है, क्योंकि ओम इत्येकाक्षरं ब्रह्म यह भगवत गीता का वचन है। अब पुनः ग्रंथकार कहते हैं, तत्र वाक्यस्फोटो मुख्यः तस्यैव लोके अर्थबोधकत्वात् तेनैवार्थ समाप्तिश्चेति तदाह न्यायभाष्यकारः पदसमूहो वाक्यम अर्थ समाप्तो इति अस्य समर्थम इति शेषः। तत्र प्रतिवाक्यं संकेतग्रहः संभवात् वाक्य वाक्यान्वयाख्यानस्य लघुपायेन शक्यत्वाच्च कल्पनया पदानि प्रविभज्य पदे प्रकृति प्रत्यय भागान् प्रविभज्य कल्पिताभ्याम् अन्वय व्यतिरेकाभ्यां तत्तद अर्थ विभागं शास्त्र मात्र विषयं परिकल्पयन्ति स्माचार्यः। अथ अष्टसु स्फोटेषु अथ अष्टसु स्फोटेषु कस्य स्फोटस्य प्राधान्यम् इति शङ्कां निरा निवारयितुम् उपक्रमते तत्रेति। तत्रेति तत्र अष्टसु स्फोटेषु वाक्यस्फोट एव मुख्यः प्रधानः, तस्यैव वाक्यस्फोटस्यैव लोके अर्थबोधकत्वात्, अर्थात लोके वाक्यस्फोटेनैवार्थबोधो भवति, नैव तद् अतिरिक्तैः स्फोटेरिति भावः, तेनैव वाक्यस्फोटेनैव अर्थस्य समाप्तिः संजायते। एवं बिना सम्यग अर्थबोधो नो उपपद्यते इति भावः। अत्रांशे मानम् आह। तदाह न्यायभाष्यकारः इति पदसमूहो वाक्यम अर्थ समाप्तो इति नित्य इति न्यायभाष्यकार वचने समर्थं पदं योज्यम अर्थात अर्थ समाप्तो पदसमूहो वाक्यम समर्थं नान्य नान्यात् इत्यर्थः। अथा अन्येषामपि स्फोटानाम् आवश्यकतां प्रदर्शयितुम् उपक्रमते तत्र प्रतिवाक्यम् इत्यादिना अयं भावः। यत्र अयं भावः तत्र वाक्यस्फोटस्य मुख्यत्वेपि वाक्ये संकेताग्रहः संभवः वाक्यकल्पनम् वाक्यप्रकल्पनम् अपि लघुपायेन शक्य शक्यञ्चेति। कल्पनया प्रथमं पदविभागः कर्तव्यः, ततः पदेपि प्रकृतिप्रत्ययविभागोऽपि कर्तव्यः। तत्सत्त्वे तत सत्त्व तत्सत्त्वमन्वयस्तदभावे तदभावो व्यतिरेकः इति कल्पिताभ्याम् अन्वयव्यतिरेकाभ्यां तत्तदर्थविभागोऽपि कर्तव्यः। एवमेव आचार्याः शास्त्रमात्र विषयं शास्त्र प्रक्रिया शास्त्र प्रक्रिया निर्वाहकं कल्पयन्ति। एकः शब्दः सम्यक् ज्ञातः सुष्ठु ज्ञातः शास्त्रान्वितः स्वर्गे लोके च कामधुक् भवतीति भाष्योक्ते शास्त्रीय प्रक्रिया स्मरण पूर्वक एव धर्मोत्पत्त्या अन्येषां वर्णस्फोटादीनाम् आवश्यकत्वम् इति भावः। अब उन आठ स्फोटों में वाक्य स्फोट की प्रधानता इसलिए है कि वाक्य वाक्य के द्वारा ही अर्थ का बोध तथा उसकी समाप्ति दोनों को दोनों को होने, दोनों होने पाती है। दोनों होती है, अर्थात वर्ण या पदों से सम्यक अर्थ का बोध नहीं होने पाता है जब तक पूरी वाक्य की योजना नहीं होती है।
किंतु प्रतिवाक्य में संकेतक ग्रहण होना नितराम असंभव है तथा वाक्य का अन्वाख्यान अर्थात योजन लघु उपाय से नहीं हो सकता है, इसीलिए वाक्यों में कल्पना के द्वारा प्रथम पद विभाग करके एवं पदों में भी प्रकृत प्रत्ययों का विभाग करके कल्पित अन्वय व्यतिरेक के द्वारा अर्थ विभाग कर आचार्य लोगों ने शास्त्र लगने का विषय बतलाया है। क्योंकि वाक्य में शास्त्र लग नहीं सकता, इसीलिए वर्णस्फोट पदस्फोट की भी आवश्यकता है। क्योंकि वाक्य में शास्त्र लग नहीं सकता, इसीलिए वर्णस्फोट पदस्फोट की भी आवश्यकता है। अर्थात वर्णस्फोट पदस्फोट के बिना वाक्यस्फोट का अस्तित्व ही नहीं कहा जा सकता, इसीलिए इन दोनों में अन्वय व्यतिरेक माना गया है। तत्र शास्त्र प्रक्रिया निर्वाहको वर्णस्फोटः प्रकृति प्रत्यय तदर्थवाचका एविति तदर्थः उपसर्ग निपात धात्वादि विभागोपि काल्पनिकः। स्थानिनो लादय आदेशास्तिवादयः कल्पिता एव तत्र ऋषिभिः स्थानिनां कल्पिता अर्थाः कंठर्वैनेवोक्ताः। आदेशानां तु स्थान्यर्थाभिधान समर्थस्येवादेशतेति भाष्याति अर्थाः। एवं च स्थानिनां वाचकत्वमादेशानां वेत्ति विचारो निष्फल एव कल्पितवाचकत्वस्योभयत्र सत्वात्। मुख्यं वाचकत्वं तु कल्पनया बोधित समुदाय रूपे पदे वाक्ये वा लोकानां तत् एवार्थ बोधात्। उपेय प्रतिपत्त्यर्था उपायाः अव्यवस्थिताः इति न्यायेन व्याकरण भेदेन स्थानि भेदेपि न क्षतिः देश भेदेन लिपि भेदेन लिपि भेदवदिति। इसकी व्याख्या करते हुए कहना है कि इदानीं स्फोटस्य लक्षणं तत्सार्थक्यं च वक्तुं प्रारभते। इदानीं वर्णस्फोटस्य लक्षणं तत्साख्य तत्सार्थक्यं च वक्तुं प्रारभते। तत्र अष्टसु स्फोटेषु वर्णस्फोटः शास्त्र प्रक्रिया निर्वाहकः सूत्र सूत्र प्रवृत्ति प्रयोजकः तदर्थवाचकाः तेषां पदानाम् अर्थवाचकाः काल्पनिकः कल्पनाभवः। परमार्थतस्तु स्फोट एवार्थवान् इति भाष्य सिद्धान्तः लादयः लट लिट इत्यादयः स्थानिनः तिवादयः तीप्तस्झिः इत्यादयः इत्यादयः आदेशाः कल्पिता न तु वास्तविकाः इत्यर्थः। तत्र कल्पितेषु ऋषिभिः पाणिन्यादिभिः स्थानिनां लादीनां कल्पितार्थाः कण्ठर्वैनेवोक्ताः। लः कर्मणीत्यादि सूत्रे लः कर्मणि च भावे चाकर्मकेभ्यः इति सूत्रैरेव प्रोक्ताः स्वयम् इति भावः। आदेशानां तु तिवादीनां स्थान्यर्थाभिधानेनेति जदर्थबोधने जः समर्थ जत् अर्थबोधने जः समर्थः स तस्य स्थाने आदेशो भवतीति भाष्यार्थः। ये अर्थाः स्थान्यर्थाः ते अर्थाः स्थान्यर्थाः अतएव तृज्वत् क्रोष्टुरिति सूत्रेण आह्वानार्थक तृणन्त क्रोष्टु शब्दस्य स्थाने तदर्थ प्रतिपादक तृजन्त क्रोष्टि शब्द एवादेशः संजायत इति स्थानेन्तरतम इति सूत्रे भाष्ये स्पष्टम्। स्थानिनां वाचकत्वमादेशानां वेति विचारो अत्र निष्फल निष्प्रयोजनः निष्फलः निष्प्रयोजनः। आख्यातार्थ निरूपणावसरे अत्र आख्यार्थ निरू निरु आख्यातार्थ निरूपणावसरे अस्य विचारस्य सुविस्तरं करिष्यमानत्वादिति भावः। कल्पितवाचकत्वस्य उभयत्र स्थानिषु आदेशेषु च तुल्यत्वात् समानत्वात् कल्पनायाः उभयत्र तुल्यत्वेपि मुख्यं वाचकत्वं तु कल्पनाद्वारा बोधित रूपे बोधितस्वरूपे पदे सुप्तिङन्त रूपे वाक्ये सुप्तिङन्त चये एव तत एव पदेभ्यः एव वाक्येभ्यः एव लोकानां सर्वेषाम् अर्थबोधात् अर्थानां सम्यक् बोधादिति भावः। ननु सारस्वते व्याकरणे सी औजस् तीप्तस् अन्ति इत्यादीनाम् आदेशानाम् एवोपादानात् कथम आदेशानां तुल्यत्व विचार इत्याशंकां निवारयति। उपेय प्रतिपत्त्यर्था उपाया उपेय प्रतिपत्त्यर्था उपायाः अव्यवस्थिताः इत्यादिना। उपेय प्रतिपत्त्यर्थाः उपाय प्रतिपाद्य वस्तु सिद्ध्यर्थाः उपायाः प्रयत्नाः अव्यवस्थिताः अनिश्चिताः इति न्यायेन इति सिद्धान्तेन व्याकरण भेदेन बहुविध व्याकरण भेदेन स्थानी भेदेपि स्थानिनां भेदोपि न क्षति न कापि हानिः। यथा एकस्यैव अक्षरस्य देशे देशभेदेन लिपिभेदस्तथा व्याकरणभेदेन स्थानिभेदस्यापि संभव संभवः इति भावः। अब वर्णस्फोट का लक्षण तथा उसकी सार्थकता सिद्ध करने के लिए कहते हैं तत्रेत्यादि। अर्थात शास्त्र प्रवृत्ति प्रयोजकत्व वर्णस्फोटस्य लक्षणम इति वर्ण, यह वर्णस्फोट का, यही वर्णस्फोट का लक्षण है। यदि वर्णस्फोट नहीं माना जाए तो ऋषि प्रणीत सूत्रों का व्यर्थ हो जाए। इसीलिए अन्वय व्यतिरेक के द्वारा वाक्य स्फोट के अतिरिक्त वर्णस्फोट भी आवश्यक है। उनमें सूत्र लगने के बाद सूत्रों के द्वारा जो प्रकृति के आगे प्रत्यय आते हैं, वे ही प्रकृति प्रत्यय अर्थ के वाचक होते हैं। उपसर्ग, निपात, धातु आदि का विभाग वगैरह सभी काल्पनिक है। इन नियमों को पाणिनि आदि ऋषियों ने लह कर्मणि चौभावे चाकर्म के व्यह इस सूत्र इस सूत्र में स्वयं कहा है कि आदेशों का अर्थ तो स्थान्यर्थाभिधान समर्थस्यैवादेशता। इस भाष्य के अनुसार जिन अर्थों को जिन अर्थों का बोध कराने में जो आदेश समर्थ होते हैं, वे ही आदेश होते हैं। इसीलिए स्थानियों के जो अर्थ होते हैं, वे ही आदेशों के भी होते हैं। कल्पित वाचकत्व स्थानियों में तथा आदेशों में समान रहने के कारण वाचकत्व स्थानियों का है या आदेशों का, यह विचार करना यहाँ निष्फल है, क्योंकि आख्या, आख्यातार्थ निरूपण के अवसर पर इस संबंध में विचार पूर्ण रूप से करने वाले, पूर्ण रूप से करना है, किंतु मुख्य वाचकत्व कल्पना द्वारा, किंतु मुख्य वाच्यत्व कल्पना द्वारा बोधित स्वरूप पद या वाक्य ही में रहता है। यद्यपि सभी व्याकरणों में स्थानीय और आदेश नहीं होते। जैसे सारस्वत व्याकरण में केवल सी औजस तीप तस अंत्य प्रत्यय ही आते हैं, किसी स्थान में नहीं तो भी इससे कोई क्षति नहीं। जिस प्रकार देश के भेद से लिपि भेद होता है, उसी प्रकार व्याकरण भेद से स्थान भेद ही हुआ करता है। अब तत्र प्रत्यक्षानुमानोपमान शब्दाः प्रमाणानि इति गौतम सूत्रे शब्दश्चापदो शब्दश्चाप्तोपदेश रूप प्रमाणम आप्तो नामानुभवेन वस्तु तत्त्वस्य कार्त्स्नर्जेन निश्चयवान रागादिवशादपि नान्यथावादी जस्सः इति चर्के पतंजलि। इदानीं चतुर्षु प्रमाणेषु इदानीं चतुर्षु प्रमाणेषु शब्दानामपि प्रमाणत्वे तल्लक्षण वर्णन पुरस्सरं शाब्दबोधः शाब्दबोधः विचारं वक्तुं प्रारभते। तत्र प्रत्यक्षेति प्रथमं प्रत्यक्ष प्रमाणं हि अक्षम अक्षम प्रति प्रत्यक्षम इति विग्रहबलात् इंद्रियार्थ सन्निकर्ष खटक द्वारा चाक्षुषादि प्रत्यक्षात्मक प्रति प्रमितिकरणत्वात् चक्षुरादि इंद्रियमेव प्रमितिकरणत्वेन च तस्य प्रत्यक्ष प्रमाणत्वात् द्वितीयं चानुमानं प्रमाणं तच्चानुमानं हि अनुमितिकरणमेव अनुमीयते लिंगद्वारा ज्ञाप्यते अनेनेत्यनुमानं लिंगपरामर्शः अनुपूर्वक मिन्धा अनुपूर्वकान् मिनोते स्त्रियांग भावे तीने निष्पन्नस्यानुमिति शब्दस्य अनुप्रत्यक्षादितः पश्चान्मीयते इति कर्ण व्युत्पत्त्यानुमानस्य प्रत्यक्ष प्रमाणतः पश्चान्निर्देशः कृतो गौतमेनेति बोध्यम्। परामर्शजन्यज्ञानमेवानुमितिर्भवति स च परामर्शः व्याप्ति विशिष्ट पक्ष धर्मता ज्ञान रूपः अनुमितो हि व्याप्तिज्ञानम् आवश्यकं परामर्शात्मक व्यापारवत्वात् व्यापारवद साधारण कारणस्यैव कारणत्वेन अनुमाने हि अनुमिति करणम्। तृतीयञ्चोपमानम् उपमानञ्चोपमितिकरणम् उपमीयते सादृश्येन ज्ञाप्यते अनेनेत्यनु अनेनेत्युपमानं सादृश्यज्ञानं वाच्यवाचक संबंध ज्ञानं हि अनुमि उपमिति। वाच्यवाचक संबंध ज्ञानं हि उपमितिः। उपमितेः करणञ्च सादृश्यज्ञानमेव बोध्यं चतुर्थञ्च शब्दोऽपि प्रमाणं शब्द शब्देते निग्रहानुग्रहो क्रियते अनेनेति शब्दः। शब्द आप्तोपदेशरूपः आप्तस्य लक्षणं वदति आप्त इति अनुभवेन स्मृतिभिन्नेन।
स्वकीय ज्ञानेन वस्तु तत्वस्य पदार्थानां वास्तविक वास्तविक ज्ञानस्य कार्त्स्नर्जेन सर्वतोभावेन निश्चयवान निश्चित सिद्धांतवान रागादिवशादपि सांसारिक प्रेमादिवशादपि इति भावः न अन्यथावादी असत्यवादी जसः आप्तो जनः इति चरक सूत्रे पतंजलि हेति शेषः। अब चार प्रमाणों में एक शब्द को ही प्रमाण गौतम ने माना है। चार प्रमाणों में एक शब्द प्रमाण को ही गौतम ने माना है, इसीलिए शब्द का लक्षण तथा शाब्दबोध विचार के संबंध में कहने के लिए आगे प्रारंभ करते हैं। गौतम ने चार प्रमाण माने हैं। प्रथम प्रत्यक्ष प्रमाण, द्वितीय अनुमान प्रमाण, उपमा, तृतीय उप, उपमान प्रमाण, चतुर्थ शब्द प्रमाण। उनमें चक्षुरादि इंद्रिय छह सन्निकर्ष व्यापार के द्वारा प्रत्यक्षात्मक प्रमिति के कारण है, इसीलिए प्रत्यक्ष प्रमाण है। पक्ष साध्य हेतु व्याप्ति दृष्टांत के द्वारा वस्तु ज्ञान जिससे हो वह अनुमान प्रमाण है। वाच्यवाचक का संबंध ज्ञान जिससे हो वह उपमिति है। शिष्यजनों का उपदेश ही चतुर्थ शब्द प्रमाण है, जैसा कि चरक ने पत, चरक चरक में पतंजलि ने आप्त का लक्षण कहा है। सुई अपने अनुभव के द्वारा, सुई अनुभव के द्वारा वस्तुगत तत्वों को सब तरह से निश्चय करने वाला लौकिक रागादिवश जो असत्यवादी नहीं है वे ही आप्त पुरुष हैं। आप्त जनों का उपदेश ही शब्द प्रमाण है। इस प्रकार से आज के पाठ को यह विराम दिया जाता है।